ये रेशियो की सेकंड क्लास है। इसके अंदर आप देखेंगे कि जो रेशियो है उनको कंबाइंड कैसे करेंगे। <coughs> जैसे उसने हमें दिया A ratio B is equal to होता है टू रेशियो थ्री और बी रेशियो सी बराबर होता है फाइव रेशियो फोर। अगर आप आपसे पूछा जाए कि A ratio B ratio C क्या होगा, तो इस क्वेश्चन को हम एक शॉर्टकट ट्रिक से सोल्व करते हैं और एक रियल रूल लगाते हैं। तो इसको हम पहले दोनों तरीके से सोल्व करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं शॉर्टकट। शॉर्टकट में आप क्या करेंगे, सिर्फ इनको ए, बी और सी लिखेंगे। पहले लिखेंगे ए बी का रेशियो टू रेशियो थ्री, फिर लिखेंगे B ratio C five ratio four, तो फाइव और रेशियो फोर। अब जो भी वैल्यू यहाँ पे जो गैप है, तो जो जिसके पीछे गैप है उसको वहीं लिखेंगे। तो यहाँ आपका आएगा थ्री, इसके आगे गैप है तो यहाँ आएगा आपका फाइव। अब इनकी कर देंगे मल्टीप्लाई, तो ये आपका आएगा दस, ये आपका आएगा पंद्रह और ये आपका आएगा बारह। इन तीनों में से कोई भी नंबर कॉमन नहीं है, तो उस अवस्था में इसका रेशियो आ जाएगा दस रेशियो पंद्रह रेशियो बारह। इसी कंडीशन में अगर इनकी वैल्यू ज़्यादा भी दी जाए, जैसे ए रेशियो बी है दो रेशियो एक, बी रेशियो सी है three ratio two, C ratio D है टू रेशियो थ्री और डी रेशियो ई है एक रेशियो तीन। तो इसमें जो हमारे अल्फ़ाबेट लास्ट जो रेशियो है वो हमारे ई तक है। तो ऊपर लिखेंगे A ratio B ratio C ratio D ratio और ई। पहले निकालते हैं ए और बी का। ए और बी का है टू रेशियो वन, तो यहाँ लिखेंगे टू रेशियो वन। फिर है बी और सी थ्री रेशियो टू, तो थ्री रेशियो टू। इसके बाद सी और डी है टू थ्री, तो यहाँ लिखेंगे टू और यहाँ थ्री। और फिर है डी और ई का वन थ्री, तो यहाँ लिखेंगे वन और यहाँ लिखेंगे थ्री। अब सेम वही रूल अप्लाई करेंगे। अगर एक के पीछे ब्लैंक है तो सब में एक आएगा, थ्री के आगे है तो एक थ्री आएगा, टू के पीछे है तो टू आएंगे, टू के आगे है तो टू आएगा, वन के आगे है तो वन आएगा, और इस थ्री के पीछे गैप है तो यहाँ पे थ्री आएगा। अब पूरा कंबाइंड होने के बाद में अब इनकी वही करेंगे मल्टीप्लाई, तो ये आपका बारह, छ, चार, छ और अट्ठारह। अब इनमें से दो कॉमन आता है, दो से सभी कटते हैं, तो दो से काटेंगे, दो से छः, दो से तीन, दो से दो, दो से तीन और दो से नौ। अब ये किसी से भी एक साथ में डिवाइड नहीं है, तो इसका जो रेशियो है वो आएगा आपका छः ratio three ratio two ratio three ratio nine. तो ये तो था आपका शॉर्टकट तरीका कि आप किसी भी रेशियो को ऐसे इकट्ठा करके कंबाइंड उसका रेशियो निकाल सकते हैं। लेकिन ये केवल एप्लीकेबल तभी होता है जब आपके अंदर जो वैल्यू दी जाती है वो कॉमन में होती है ऐसे। अब बात करते हैं कि अगर ये वैल्यू जो रेशियो में गिवन है, अगर ये कॉमन वैल्यू ना दी जाए तो भी रेशियो हम कैसे निकालेंगे। तो हम इसको सोल्व करके देख लेते हैं। ये combined ratio निकालने का रियल रूल है। तो इनको हम पहले फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। A by B is equal to होगा टू बाई थ्री के, और यहाँ से हम ए की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। ए की वैल्यू होगी आपकी टू बी बाई थ्री। अब अगला रेशियो है बी रेशियो सी, तो ये हो जाएगा आपका बी बाई सी और वैल्यू होगी इसकी फाइव बाई फोर। अब यहाँ से ए की वैल्यू आपकी बी में है, तो यहाँ पर भी सी की वैल्यू आपको बी में ही निकालनी है। इसमें ध्यान ये रखना है कि जितनी भी वैल्यू होनी चाहिए वो एक यूनिट में होनी चाहिए। तो यहाँ से जब आप सी की वैल्यू निकालोगे तो ये आ जाएगी four B divide by five. और अब हम चलते हैं आंसर की तरफ। तो अब ऊपर लिखेंगे वहीं ए, बी और सी। तो ए की वैल्यू होगी two B by three, B की वैल्यू है आपकी बी ही रहेगी क्योंकि जिसमें वैल्यू निकालोगे वो सेम रहेगा आपका। सी की वैल्यू होगी फोर बी बाई फाइव। अब फ्रैक्शन है तो फ्रैक्शन को हम एलसीएम से सोल्व करेंगे। पंद्रह, टेन बी, पंद्रह बी और बारह बी। अब अगर इनको देखा जाए तो सबके अंदर बी कॉमन है, तो आपका आंसर आ जाएगा दस अनुपात पंद्रह और अनुपात में बारह, जो कि पहले था आपका दस अनुपात पंद्रह अनुपात बारह। ये जो दो क्वेश्चंस हैं, जो पहले वाला शॉर्टकट है उसमें सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि कोई भी कंडीशन आपको जो दी जाए उसमें कॉमन नंबर होना जरूरी है।
बट इसके अंदर ऐसी कंडीशन कुछ नहीं है, चाहे वो ए रेशियो सी दे कुछ भी दे, बट आपको ध्यान ही रखना है कि जो भी वैल्यू आप निकालें वो सिर्फ एक यूनिट में निकालनी होगी आपको। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इसके अंदर जो अगला क्वेश्चन है वो दो क्वेश्चंस एक साथ दिए जाते हैं आपको। जैसे पहला होता है two A is equal to three B is equal to four C, और इसमें आपको पूछा जाएगा A ratio B ratio C. और सेकंड टाइप होगी इसकी A by two is equal to B by three is equal to C by four, और यहाँ भी आपको निकालना है A ratio B ratio C. इन दोनों को निकालने का भी एक रियल रूल है और एक आपका शॉर्टकट है जो कि आप याद करके निकाल सकते हो। शॉर्टकट में आपको ये रखना है, जो सीधे हैं उनको फ्रैक्शन बनाना है और जो फ्रैक्शन में पहले से हैं उनको आपको सीधा लिखना है। तो अगर हम इसको शॉर्टकट तरीके से सोल्व करें तो इसको फ्रैक्शन बनाएंगे तो वन बाई टू, इसको बनाएंगे वन बाई थ्री और इसको बनाएंगे वन बाई फोर। एलसीएम लोग इसका बारह, छः, चार और तीन, तो ये आपका आ जाएगा डायरेक्टली रेशियो छः रेशियो चार रेशियो तीन। बशर्ते ये मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में रखना है, डिवाइड में है तो मल्टीप्लाई में। अब ये जो डिवाइड में है अगर हम इनको मल्टीप्लाई में लेके जाएंगे तो डायरेक्ट आंसर आपका आएगा two ratio three ratio four. तो ये तो है दोनों के आपके शॉर्टकट। अब बात करते हैं तीसरी टाइप में, जिसमें दोनों चीजें गिवन हो सकती हैं, <coughs> मल्टीप्लाई भी और डिवाइड भी। तो two A by three is equal to three B by two और is equal to five C by four. तो इन दोनों में एक साथ दोनों रूल अप्लाई करेंगे तो ये जो है ये तो ऊपर पहुंच जाएंगे आपके, डायरेक्ट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू, ये मल्टीप्लाई था डिवाइड हो गया, अगला आएगा टू बाई थ्री और अगला आएगा फोर बाई फाइव। अब यहाँ से लेंगे इनका एलसीएम, तीस है तो दो से करेंगे पंद्रह पैंतालीस, बीस और चौबीस। अब ये जो तीनों हैं ये किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं है, तो आपका आंसर आ जाएगा पैंतालीस अनुपात बीस अनुपात में चौबीस। तो ये जो तीन टाइप थी ये थी आपकी शॉर्टकट तरीके से। अब अगर इन्हीं क्वेश्चंस को आप रियल रूल से करेंगे तो हमें क्या करना होता है, ये जो वैल्यू है तीनों इक्वल है तो हम इसको किसी भी नंबर के बराबर एज्यूम कर लेते हैं कि जैसे two A is equal to three B is equal to four C बराबर होता है के के। हम यहाँ से पहले वैल्यू निकालेंगे ए की, तो आपकी ए की वैल्यू आएगी K by two, K by two. फिर निकालोगे बी की वैल्यू, तो बी की वैल्यू आ जाएगी आपकी के बाई थ्री और सी की वैल्यू आएगी आपकी के बाई फोर। अब जो कोई भी फ्रैक्शन में होता है तो उनका एलसीएम लेंगे तो K by two ratio K by three, K by four, twelve, four and three. जब के सबके साथ आएगा तो इसको हम यहाँ से रेशियो में काट देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा six ratio four ratio three, जो कि पहले भी आपका आया था six ratio four ratio three. तो ये जो तीन क्वेश्चंस हैं इनको ध्यान रखना। अगर आप इसको शॉर्टकट करेंगे तो जो मल्टीप्लाई है उसको कन्वर्ट कर देना है आपको डिवाइड में, और जो डिवाइड है उसको कन्वर्ट कर देना है आपको मल्टीप्लाई के अंदर।